स्वागत है दोस्तों अपने YouTube channel iTi technical course में। दोस्तों ये ड्राइंग के पेपर है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर है। आपके आने वाले भी परीक्षा में ये ड्राइंग के ऑप्शनल क्वेश्चन पे आ जाएंगे क्वेश्चन, तो आप लोग सारे क्वेश्चन ज़रूर देखना। कम से कम आज तीस क्वेश्चन बता दूंगा जो आपके परीक्षा में आने वाले बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो अभी तक आपने ड्राइंग की तैयारी करना चालू नहीं की है तो ड्राइंग की तैयारी करना चालू कर दीजिए, क्योंकि आपके इस साल जो एग्जाम पेपर होंगे ड्राइंग के वो ऑप्शनल होंगे, यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, तो आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की ही तैयारी करनी है। ठीक, आप लोग चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि किसी भी प्रकार के पेपर अपलोड करें या आईटीआई से रिलेटेड, वैकेंसी से रिलेटेड, जॉब से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन आए तो आपके पास ज़रूर नोटिफिकेशन पहुंचे। चलिए आते हैं आज के फर्स्ट नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन हमारा ये है, एस आई विशिष्टता के अनुसार चार विभिन्न प्रकार के अक्षर पे टी स्क्वायर उपलब्ध होते हैं। टी स्क्वायर का कौन सा आकार टी थ्री द्वारा विनिर्देशित किया जाता है? क्या होता है, टी स्क्वायर चार चार हमारे पास रखे गए हैं। अब उसमें से ये बोला कि टी स्क्वायर का कौन सा ऐसा आकार है जो टी थ्री द्वारा विनिर्देशित किया जाता है। इसका राइट आंसर होगा 500 एम एम में। उसमें दिया रहता है, आपको उसी में सेलेक्ट करना पड़ता है। नेक्स्ट जैसे क्वेश्चन दिया है, ए बी सी और डी में चिन्हित किए गए उपकरण में से बहुत छोटे आयाम के वस्तु को स्थानांतरित करने तथा उनके बराबर भागों में विभक्त कारण के लिए प्रयुक्त किया जाता है। आपके पास चार सेट दिए गए हैं, इन चारों सेट में से आपको चयन करना है जिसमें से सबसे छोटा गोला हम बना सकते हैं वो कौन सा टूल्स होता है। ठीक, यहाँ पे ये लिखा है कि बहुत छोटे आयाम के वस्तु के स्थानांतरित करने के लिए, बहुत से छोटे वस्तु है उसके हम मेजरिंग कर सकते हैं या नाप सकते हैं, उसके लिए जो हम लोग टूल्स यूज करेंगे तो सी नंबर करेक्ट होगा, राइट आंसर सी नंबर। जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, रेखा चित्रों की खींचने के लिए पेंसिल की लीड की ग्रेड के अनुसार पेंसिल का चुनाव किया जाता है। ऑब्जेक्ट लाइन खींचने के लिए किस ग्रेड को पेंसिल को चुना जाता है? जो ऑब्जेक्ट लाइन होती है, ऑब्जेक्ट लाइन को खींचने के लिए हम लोग जिस पेंसिल के माध्यम से यूज करते हैं उस पेंसिल का नाम है एच बी, यानी जो एच बी पेंसिल होती है, एच बी ग्रेड की पेंसिल के माध्यम से ऑब्जेक्ट लाइन खींचा जाता है। राइट आंसर इसका डी नंबर करेक्ट होगा, ऑब्जेक्ट लाइन खींचने के लिए एच बी पेंसिल का यूज करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, एक ड्राइंग शीट पर ड्राइंग बनाने में टी स्क्वायर, सेट स्क्वायर तथा प्रोटेक्टर तीनों उपकरण को एक साथ उपयोग करने की, के बदले एक ही उपकरण काम में आता है। अमी जो क्या होता है कि जो ड्राइंग शीट बनाते हैं हम लोग, तो वहाँ पे सेट स्क्वायर का यूज करना पड़ता है, प्रोटेक्टर यूज करना पड़ता है और साथ में टी स्क्वायर भी यूज करना पड़ता है। तो इन तीनों को अलग-अलग यूज करना पड़ता है। तो ऐसा कौन सा हम लोग टूल्स यूज करेंगे ताकि तीनों को हटाकर सिर्फ एक ही से पूरे काम हो जाएं। तो इसका राइट आंसर होगा C number mini draft. Mini draft में आपको टी स्क्वायर का काम मिल जाएगा, सेट स्क्वायर भी मिल जाएगा, प्रोटेक्टर का भी यूज कर सकते हो। यानी मिनी ड्राफ्ट के माध्यम से तीनों चीज़ एक ही साथ में हम काम ले सकते हैं। जैसे नेक्स्ट दिया गया फाइव नंबर क्वेश्चन है, एस आई विशिष्टता के अनुसार टी स्क्वायर को उसकी ब्लेड की लंबाई के आधार पर, टी स्क्वायर को उसकी ब्लेड की लंबाई के आधार पर विनिर्देशित किया जाता है। 700 एम एम ब्लेड की लंबाई किस टी स्क्वायर द्वारा विनिर्देशित की जाती है? यानी जो 700 एम एम के लिए हम कौन से टी स्क्वायर का यूज करेंगे, इसका राइट आंसर होगा C number T do T two D. Next जैसे क्वेश्चन दिया है, ड्राइंग पेंसिल कई ग्रेडों में उपलब्ध होती है। क्या होता है, जो ड्राइंग सीट होती है, ड्राइंग सीट बनाने के लिए जिस पेंसिल का वो यूज करते हैं, बहुत टाइप की पेंसिल उपलब्ध होती है। वह पेंसिल जिसमें मुक्त हस्त चित्रण किया जाता है, यानी जो फ्री हैंड स्केचिंग बनाने के लिए किस पेंसिल का यूज करते हैं। यानी फ्री हैंड स्केचिंग का मतलब ये होता है कि बिना नाप जोख के आप जो डायग्राम बनाते हो उस डायग्राम के लिए हम लोग एच बी पेंसिल का यूज करते हैं। दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, आप लोग रट लेना, क्योंकि सारे आपके स्टार्टिंग से ड्राइंग में यही क्वेश्चन आते हैं और ऑप्शनल क्वेश्चन आएंगे इस बार, तो आप लोग ऐसे क्वेश्चन रट लो। जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, एक रेखा चित्र सीट को B I S bureau of Indian standard के द्वारा विशिष्ट किया जाता है। एक ए थ्री विशिष्टीकरण रेखा चित्र सीट की I S के अनुसार माप क्या है? इसका right answer B number correct हो जाएगा। नेक्स्ट है अभियांत्रिकी। अभियांत्रिकी का मतलब होता है इंजीनियरिंग। रेखाएं अनेक प्रकार की हैं। जो इंजीनियरिंग में रेखाएं होती हैं बहुत टाइप की होती हैं। फ्रेंच कर्व से खींची रेखा कौन सी होती है? जो फ्रेंच कर्व से खींची रेखा होती है वो होती है वक्र रेखा। Right answer B number correct हो जाएगा।
नेक्स्ट इससे क्वेश्चन दिया, सेवन नंबर दिया है, चार प्रकार के अर्धस्वचालित पेंसिल लीड प्राप्त होते हैं। एक अर्धस्वचालित क्लच पेंसिल लीड का आकार निम्न होता है। इसका राइट आंसर होगा zero point five M M. Next, जो पेंसिल की सबसे कठोर ग्रेड कौन सी होती है? जो पेन, बहुत टाइप की पेंसिल होती है उसमें से सबसे कठोर ग्रेड की जो पेंसिल होती है नाइन एच की पेंसिल होती है। नेक्स्ट दिया टी स्क्वायर। टी स्क्वायर से रेखा खींची जा सकती है। जो हमारा टी स्क्वायर होता है उसके माध्यम से हम लोग दोनों रेखा खींच सकते हैं, क्षैतिज रेखा, ऊर्ध्वाधर रेखा। यानी हम क्षैतिज रेखा भी खींच सकते हैं और ऊर्ध्वाधर रेखा भी टी स्क्वायर के माध्यम से बिल्कुल खींच सकते हैं। इसे नेक्स्ट दिया है सेट स्क्वायर का आकार होता है, यानी जो सेट स्क्वायर होता है उसका आकार त्रिभुजाकार होता है, यानी वो कुछ ऐसे होता है सेट स्क्वायर हमारा, यानी त्रिभुजाकार बता सकते हैं। आपके ड्राइंग पे ऐसे ही क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट जैसे दिया है ड्राइंग में अनेक उपकरण उपयोगी है। स्थानांतरण माप को मापने में उपयोगी उपकरण स्केल होता है। क्या होता है कि ड्राइंग में बहुत सारे उपकरण उपयोग करते हैं हम लोग, स्थानांतरण मापन के लिए जो उपयोग करते हैं स्केल के माध्यम से कर लेते हैं। नेक्स्ट है अक्षरांकन में प्रयुक्त पेंसिल। जो अक्षरांकन होती है, अक्षरांकन में अपन लोग जो पेंसिल के यूज करते हैं वो पेंसिल एच ग्रेड की होती है। Right answer C number correct हो जाएगा। नेक्स्ट दिया गया है सेट स्क्वायर विभिन्न कोण बनाते हैं। ये जो हमारा सेट स्क्वायर दिख रहा है ये विभिन्न टाइप के एंगल बनाते हैं। राइट आंसर होगा सी नंबर 150 डिग्री। नेक्स्ट है सेट स्क्वायर के कोण होते हैं। जो हमारा सेट स्क्वायर होता है उसके जो एंगल होते हैं 30 डिग्री होता है, 60 डिग्री, 45 डिग्री, माइनस पैंतालीस डिग्री होता है। नेक्स्ट दिया गया है ड्राइंग शीट की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात, यानी जो ड्राइंग शीट होती है उसकी लंबाई और चौड़ाई का जो अनुपात होता है वो होता है एक अनुपात अंडर रूट दो। नेक्स्ट जैसे क्वेश्चन दिया है टी स्क्वायर को नामित किया जाता है। जो टी स्क्वायर होता है ब्लेड की लंबाई से, यानी हम लोग जो टी स्क्वायर खरीदने जाते हैं तो उसके ब्लेड के आकार या लंबाई के अनुसार चयन करते हैं मार्केट से कि हमें इतना साइज का देना है या इतना छोटा देना है या इतना बड़ा देना है।
या नेक्स्ट जैसे ये दिया था क्वेश्चन, क्वेश्चन ये है कि सेट स्क्वायर को विभिन्न कोण बनाने में प्रयुक्त करते हैं। जो सेट स्क्वायर होता है बहुत टाइप के कोण बनाने पे यूज करते हैं, मगर जो ये वाला सेट स्क्वायर दिया है इसको बनाने के लिए हम लोग 135 डिग्री के एंगल बनाने के लिए हम लोग इस वाले सेट स्क्वायर का यूज करते हैं। जैसे नेक्स्ट दिया गया है सेट स्क्वायर विभिन्न कोण बनाते हैं, एक साठ डिग्री और माइनस तीस डिग्री सेट स्क्वायर का कोण ए क्या है। यहाँ पे जो ए दिया गया है ये होता है 120 डिग्री। नेक्स्ट दिया सेट स्क्वायर की सहायता से विभिन्न प्रकार के कोण बनाए जाते हैं। चित्र में दोनों सेट स्क्वायर की सहायता से बनाए गए कोण का मान क्या है। इसका राइट आंसर होगा ए नंबर करेक्ट 105 डिग्री, माने यहाँ पे 105 अंश का कोण बन रहा है। नेक्स्ट दिया गया है रेखा चित्र पटलन पर यक्स से चिन्हित भाग का नाम बताइए। यहाँ पे यक्स से चिन्हित भाग का आपको नाम बताना है। इसका राइट आंसर होगा A number ebony working core. Next है अभियांत्रिकी यानी इंजीनियरिंग रेखा चित्र में 15 डिग्री के अंतराल पर कोण बनाने में उपयोगी उपकरण सेट स्क्वायर, यानी हमें 15 अंश का कोण बनाना है तो वहाँ पे हम लोग सेट स्क्वायर के माध्यम से बना सकते हैं। इसे नेक्स्ट दिया गया टी स्क्वायर में स्ट्रोक एवं ब्लेड के बीच का एंगल, जो स्ट्रोक और ब्लेड के बीच का एंगल होता है 90 डिग्री का होता है। अगला है चांदे का सामान्यतः आकार होता है। इसका राइट आंसर होगा बी नंबर अर्धवृत्ताकार। इसे नेक्स्ट दिया है सेट स्क्वायर का एक साथ उपयोग कर विभिन्न प्रकार कोणों को माप मापा और खींचा जा सकता है। करेक्ट आंसर सी नंबर होगा 30 डिग्री, यानी इसके माध्यम से हम लोग 30 डिग्री का कोण यहाँ से बन रहा है। नेक्स्ट है चांदे के का सामान्यतः आकार होता है अर्धवृत्ताकार। अगला है ड्राइंग बोर्ड बनाना होता है मैसोनाइट, यानी जो ड्राइंग बोर्ड होता है मैसोनाइट का बना होता है। तो ये सारे क्वेश्चन आप रट लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने 30 क्वेश्चन का सोल्यूशन करा दिया है, आप लोग बिल्कुल इसको करेक्ट कर लीजिए।